एक सांप ट्रांसफार्मर में जा घुसा। वह 20 घंटे से भी ज्यादा ट्रांसफार्मर से लिपटा रहा। इसके बाद जो हुआ उसने सबको हैरान कर दिया। आगे जानिए। एक सांप ने भरपूर पट्टी के करीब बावन गांवों की बिजली उड़ा दी। इससे इन गांवों की बिजली 20 घंटे बंद रही। वन विभाग जंगल-जंगल फॉल्ट ढूंढता रहा। अंत में उन्हें मुख्य ट्रांसफार्मर में सांप लिपटा हुआ मिला जो करंट से मर चुका था। सोमवार शाम छह बजे भरपूर पट्टी के बावन गांवों में अचानक बिजली गुल हो गई। विद्युत विभाग ने दो बार आपूर्ति बहाल करने की कोशिश की, लेकिन इससे स्थिति और खराब हो गई। इस कोशिश में तुणगी, रामपुर सामपुर में लगाए गए जंफर फुंक गए। इससे खंभों में तेज करंट दौड़ने लगा। बिजली विभाग के जेई संजीव कुमार ने बताया कि जोखिम को देखते हुए सबस्टेशन से विद्युत आपूर्ति बंद कर दी गई। इसके बाद चार लाइनमैनों को लेकर उन्होंने फॉल्ट ढूंढना शुरू किया। देर रात तक फॉल्ट नहीं मिलने पर मंगलवार सुबह फिर फॉल्ट की तलाश में टीम जुट गई। करीब 20 घंटे कई गांवों और जंगलों की खाक छानने के बाद भरपूर गांव में ट्रांसफार्मर पर सांप लिपटा मिला, जो पूरी तरह से जलने के बाद उसी पर चिपका रह गया। सांप के ट्रांसफार्मर में चिपकने से पूरी विद्युत आपूर्ति ठप हो गई। ट्रांसफार्मर के बुशिंग में लिपटे सांप को हटाए जाने के बाद ही विद्युत आपूर्ति सुचारू हो पाई।